अध्याय चौदह, वैराग्य का पाठ। सोमदंत के गुजर जाने की कहानी। हिमालय के मनमोहक जंगलों के भीतर गहरे एक एकांत सन्यासी ने अपने विनम्र निवास में सांत्वना मांगी। एक दिन भाग्य ने उसे एक लावारिस बच्चे हाथी की खोज करने के लिए प्रेरित किया, जिसे छोड़ दिया गया और जंगल की सनक पर छोड़ दिया गया। अनाथ प्राणी के लिए करुणा से भरकर साधु का हृदय सहानुभूति से उमड़ पड़ा। बिना किसी हिचकिचाहट के उसने हाथी के बच्चे को अपने पंख के नीचे ले लिया और उसे अपनी विनम्र कुटिया में ले आया। इसके बाद के दिनों में सन्यासी और युवा हाथी के बीच एक बंधन प्रस्फुटित हुआ। हाथी के भोलेपन से मुग्ध साधु ने उसे सोमदंत नाम दिया और अटूट प्रेम से उसका पालन पोषण किया। उन्होंने सोमदंत की बढ़ती जरूरतों को पूरा करने के लिए प्रचुर मात्रा में भोजन और पानी इकट्ठा करते हुए जंगल को खंगाल डाला। हालांकि एक दुर्भाग्यपूर्ण दिन सन्यासी को अपने दैनिक कामों के लिए अपने अभ्यारण्य से बाहर निकलना पड़ा। उसके बारे में अनजान सोमदंत ने खुद को अकेला पाया। फल और जीविका के मोहक सरणी से घिरा हुआ। अज्ञात स्वादों के आकर्षण ने उसे अभिभूत कर दिया और किसी भी संयम के अभाव में उसने जो कुछ भी देखा उसे भस्म कर दिया। अपनी मर्यादाओं से अनभिज्ञ सोमदंत तब तक सेवन करता रहा जब तक कि उसका पेट सहन न कर सका और दुख की बात है कि वह फट गया। डॉट शाम को जब साधु अपनी कुटिया में लौटा तो सोमदंत का निर्जीव शरीर देखकर उसके मन में शोक की लहर दौड़ गई। जुदाई का बोझ असहनीय हो गया और उसकी पीड़ा भरी चीखों ने शांत जंगल को भर दिया। सन्यासी के दोहक को देखते हुए स्वर्गीय क्षेत्रों के शासक सक्का सांत्वना और मार्गदर्शन देने के लिए अपने दिव्य निवास से उतरे। करुणा के साथ रोते हुए साधु के पास आकर सक्का ने कोमल ज्ञान के साथ कहा, हे श्रद्धेय ऋषि, आप इतना गहरा शोक क्यों करते हैं? एक बार आप एक धनी व्यक्ति थे जो सांसारिक मोह में डूबे हुए थे, लेकिन आज आपने एक त्यागी के मार्ग को अपनाया है, सांसारिक को पार करना। आसक्ति की प्रकृति पर चिंतन करें, क्योंकि यह क्षणिक और अनित्य है। क्या भौतिक संसार से आपका लगाव वास्तव में उचित है? सक्का के शब्दों में गहन सत्य से चकित साधु अपनी मूर्खता और अपने लगाव की गहराई के प्रति जाग गया। उन्होंने सांसारिक इच्छाओं के भ्रम में फंसने के निहित खतरों को महसूस किया। नई स्पष्टता के साथ उन्होंने सभी चीजों की क्षणिक प्रकृति को समझते हुए अपने शोकाकुल विलापों को बंद कर दिया। डॉट आत्मज्ञान के कोमल आलिंगन में साधु का हृदय वैराग्य के ज्ञान के लिए खुल गया। उन्होंने माना कि मुक्ति का सच्चा मार्ग क्षणभंगुरता से नहीं, बल्कि शाश्वत को गले लगाने में है। वह समझ गया कि सोमदंत पर उसने जो प्रेम और देखभाल बरसाई थी, वह करुणा के कार्य थे, लेकिन उन्हें मोह से नहीं बांधना चाहिए था। एक शांत संकल्प के साथ साधु ने सभी चीजों की नश्वरता को स्वीकार करते हुए दुख की पकड़ को छोड़ने का फैसला किया। उन्होंने सोमदंत के निधन को वैराग्य और जीवन की क्षणभंगुर प्रकृति में एक गहन सबक के रूप में स्वीकार किया। अस्तित्व के विशाल टेपेस्ट्री में उन्होंने महसूस किया कि सभी प्राणी, चाहे वह मानव हो या हाथी, जन्म और मृत्यु के चक्र के अधीन थे। सक्का की शिक्षाओं को अपनाते हुए सन्यासी ने खुद को आध्यात्मिक विकास और ज्ञान के जीवन के लिए समर्पित कर दिया। वह ध्यान और चिंतन में एकांत की तलाश में जंगल के गर्भगृह में गहरे चले गए। सोमदंत के गुजर जाने की कहानी उनकी स्मृति में उकेरी गई, जो आसक्तियों की क्षणभंगुर प्रकृति और आंतरिक मुक्ति के महत्व की निरंतर याद दिलाती है। और इसलिए सन्यासी ने अपनी यात्रा जारी रखी। उसका हृदय वैराग्य के ज्ञान से प्रफुल्लित हो उठा। प्रत्येक बीतते दिन के साथ उन्होंने जीवन की नश्वरता की अपनी समझ को गहरा किया, अपने अस्तित्व के भीतर शांति की गहरी भावना का पोषण किया। जैसे जैसे मौसम बदले और जंगल नए जीवन के साथ खिल उठा, सन्यासी का आंतरिक परिवर्तन बाहर की ओर फैल गया, जिसने उसके रास्ते में आने वाले सभी लोगों के जीवन को छू लिया। उनकी उपस्थिति सांत्वना और प्रेरणा का स्रोत बन गई, जो साधकों को आसक्ति से मुक्ति के लिए उनकी अपनी खोज पर मार्गदर्शन करती है। हवा की कोमल सरसराहट और प्रकृति की धुनों के स्वर में सन्यासी को सांत्वना और उद्देश्य मिला। और जैसे ही वह ज्ञान के मार्ग पर चला, सोमदंत की आत्मा उसके साथ हो गई, जो अस्तित्व की क्षणभंगुर प्रकृति और आसक्ति के पर्दे से परे अनंत संभावनाओं की याद दिलाती थी।